अलो बच्चों कैसे हैं आप सब क्या आपका सपना CDS 1 2025 या CDS 2 2025 को क्लियर करना है अगर हाँ तो आपको कई important बातें जाननी बहुत जरूरी हैं तो आज के इस वीडियो के अंदर आज के इस session के अंदर मैं कई important points पर आपके साथ बातें हापर discuss करने वाला हूँ जिससे आप एक idea लगा पाओ कि CDS की त्यारी करने के लिए आपका syllabus क्या होना चाहिए, age क्या होने चाहिए और सारी और भी important बातें इस session के अंदर होने वाली हैं तो पूरी बीडियो जरूर देखिएगा आपको सारे insights मिल जाएंगे कि CDS की त्यारी करने के लिए आपको किन किन चीजों की requirement क्या आपका age criteria है, ठीक है, कितनी बार आप form भर सकते हैं, कब भर सकते हैं, कैसे भर सकते हैं, सारी बाते इस वीडियो में होने वाली हैं, तो यहाँ पर आपके सामने साही चाहिए यह लिखियों यह देख सकते हैं कि exam, किस exam के बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग जहें CDS के बारे में बात कर रहे हैं, age criteria क्या है, cut off कितनी जाती है, physical होता है या नहीं होता है, syllabus इसका क्या है, qualification आपको क्या चाहिए, SSB process क्या होता है, और salary कितनी होती है, इन सभी मुद्दों पर इस वीडियो में बात होने वाली है, तो चले ही start करते हैं आज के session को, और एक बात मैं आप को और बता दूँ, आज का session ये वीडियो देखने से पहले, अगर आपने इस channel को subscribe नहीं किया है, तो फटा-फट सबसे पहला काम किये channel को subscribe कर लिजे, जिससे अगर आप CDS की तियारी कर रहा हो तो इस channel के ऊपर आपको सारी जानकारी, basic से लेके high five, content related, exam related, generic, कोई भी आ आपके doubts हैं सारे के सारे इस channel पर clear किये जाते हैं, तो आपका one stop solution होने वाला है, बिल्कुल starting से लेके last part तक का, तो आजाए ये फटा-फट एक-एक करके सारी बातें करते हैं, सबसे पहली बात, अगर आप CDS 1 2025 या CDS 2 2025 की त्यारी कर रहे हैं, तो important dates क्या है, कब आपका notification के लिए 11 December 2024 को आपका क्या आएगा, application, notification यहाँ पर release हो जाएगा, अच्छा, exam date क्या है, 13 April 2025, तो 13 April 2025 को आपका क्या होने वाला है, exam होने वाला है, simple दी बात है, अच्छा, दूसरी बात करें, अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर CDS 2 2025 का, तो वैसा आप इसका application कब से start होग CDS 1 2025 तो 13 April 2025, और CDS 2 2025 तो 14 September 2025, यहाँ से यहाँ पर आप देख पारे हो, 5 महीने का आपको समय मिलता है, इन दोनों exams के बीच में, जो gap आपको दिखाई पढ़ ला है, तो आप date जानगे कि भाई, कब आएगा notification और कब होगा exam, तो उसके लिए preparation अभी से start कर दो, planning अभी से start कर दो, वो सारी बाते हम लोग आगे करेंगे, आ जाये, दूसरा कई बच्चों की query होती ही, कई बच्चों की doubt होता है कि अगर मैं CDS 1 2025 के लिए apply कर रहा हूँ, अगर मैं form filling करूंगा, तो मेरी age क्या होनी चाहिए, देखे ध्यान से, यहाँ बर main है तीन चीजे, IMA, INA और AFA, आप सभी को पता है, IMA, INA और AFA के through, आपको क्या मिलता है PC, इसको full form में हम लोग क्या कहते है, permanent commission, ठीक है, दूसरा, अगर आप OTA के through जाते हैं, तो आपको मिलता है short service commission, ठीक है, आ जाये, age क्या क्या होनी चाहिए, so 19 to 24 years, अगर आप IMA apply करना चाह रहे है, date आप देख सकत इसके बीच में lie करती है, including these dates, ठीक है, 2nd January 2002 से लेकर 1st January 2007, अगर इसके बीच में आपकी क्या है, age है, तो आप क्या कर सकते हो, IMA के लिए form fill कर सकते हो, IMA की बात कर लेते हैं, तो 19 to 24 years है, तो 2 January 2002 से लेकर 1st January 2007, यहापर same ही आप देख सकते हो, और even यहाँ पर, अगर आप द 24 साल, यहाँ पर 19 to 24, 19 to 24, यहाँ पर 20 to 24 कहा जाता है, 2nd January 2002 से लेकर 1st January 2006, तो simple थी बात, अगर इनके बीच में आपकी date है, आपकी age की date इनके बीच में आ रही है, तो आराम से आप form fill कर सकते हैं, वहीं पर बच्चों, अगर आप OTA के लिए जा रहे हैं, तो आपका 19 to 25 years, 19 से 25 साल के बीच में आपकी age होनी चाहिए, date आप देख सकते हो, 2nd January 2001 से लेकर 1st January 2007, simple सी बात है, इनके बीच में अगर आपका age, आपकी जो date of birth है, वह लाई कर रही है, तो आराम से आप form filling को कर सकते हैं, कई बच्चों query रहती है कि sir, date क्या है, किसके अंदर हम fill कर सकते हैं, तो यहां से आप इस बात को एकदम clearly mention किया गया है, कोई tension आपको होना ही नहीं है, इस वीडियो में हम लोग क्या कर रहे हैं, एकदम exact बातें कर रहे हैं, जिससे आपके doubts कोई आए ही ना, फिर भी अगर आपको कोई doubt आता है, तो comment box पे बात मिलिक दीजिएगा, उसका reply हम ल commission, तो यहां पर वही है, 1924, 1924, 2024, 1925, dates यहां पर mention है, 2nd July 2002 से लेकर 1st July 2007, 2nd July 2002 से लेकर 1st July 2007, 2nd July 2002 से लेकर 1st July 2006, और यहां पर 2nd July 2001 से लेकर 1st July 2007, तो यह आपको दे रखी है range, अच्छा धियान रखना है, इसमें जो date दी गई है, इसको include कर लिया जाता है, तो अगर आप इ form, fill कर सकते हैं, exact date की बात चल रही है, ठीक है, चलिए, तो यहां पर हम लोगोंने दोनों बाते की, कि CDS 1 2025 के लिए क्या age criteria है, और CDS 2 2025 के लिए क्या age criteria है, आपको पता है, CDS का exam साल में दो बार होता है, तो 2025 में साल में दो बार होगा, कब होगा मैंने आपको बता दिया, अ बाई साब, यहां साफ साफ सारी बाते आपको बताई जा रहे हैं, clear है, चलिए, आगे बात करते हैं, कई अच्छे पूछते हैं सर, qualification क्या होनी चाहिए, ठीक है, क्या qualification हो, जिससे हम CDS का form fill कर सकते हैं, आ जाईए, अगर आप IMA या OTA के लिए जाना चाह रहे हैं, यह आप आपका permanent commission है या आपका short service commission है, ठीक है, चलिए, दोनों के लिए bachelor degree in any stream, किसी भी stream में अगर आपकी bachelor degree है, तो आराम से आप IMA और OTA के लिए form भर सकते हैं, अगर आप INA के लिए जाना चाहते हैं, नेवल अकेडमी के लिए बिच्छों, तो bachelor degree in engineering, ध्यान रखना, यहां पर bachelor degree किसमें चाहिए, engineering में, आपने BE की हुई हो, आपने BTEC किया हुआ हो, तो आराम से आप INA के लिए form भर सकते हो, बास समझ गए, चलिए, दूसरी बात करते हैं, AFA, यहर फोर सेकेडमी के लिए अगर आप जाना चाहते हो, तो bachelor degree in any stream, with physics and math in 10 plus 2 level, और bachelor of engineering, मतलब देखो, अगर bachelor of engineering आपने की है, मतलब BTEC हो या BE हो, तो INA और AFA को आराम से फिल कर सकते हो, लेकिन अगर आप बात करेंगे, किसी भी, ध्यानकना, किसी भी stream में आपने bachelor किया हुआ हो, और physics और math आपके 10 plus 2 level में रहे हो, तो आप AFA के लिए apply कर सकते हो, लेकिन ध्यानकना, INA के लिए engineering चाह यहाँ पर और है, this हो जाए, और आपका bachelor of engineering हो, बास सोज में आ रही है, simple सा, ठीक है, आगे बात करते हैं बच्चों, हाँ, यह बड़ा important point है, इसको मैंने आपर screenshot लेके डाल दिया है, इसमें यह कहना क्या चाहरा है, यह बताना क्या चाहरा है, कई बच्चों की query रहती है कि इसर, मैं BTEC के, मालते हैं BTEC की बात कर रहा हूँ, BTEC को बच्चा 4 साल का कर रहा है, तो BTEC के मैं last year में हूँ, मतलब माल लेते हैं मेरा 7th semester चल रहा है, या मेरा 8th semester चल रहा है, तो क्या मैं form fill कर सकता हूँ, so answer is yes, अगर आप अपने last year में हैं, आप कोई भी course कर रहे हो, BTEC कर रहे हो, BSC कर रहे हो, अगर अपने last year में हो, या आप last sem में हो, तो कि आपको पते हैं माल लो BSC की बात कर रहे हो, तो आपर semester नहीं होते हैं, year y चलता है, BTEC की बात करो तो वहाँ semester चलते हैं, तो मेली धियान रखो कर आप last year में हो, तो आप form को fill कर सकते हो, लेकिन वहाँ प आत को आप पूरा पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉस करके यहां पे लिखा हुआ है देख सकते हो Candidates who are studying in the final year or semester degree courses are required to submit at the time of SSB interview a bona fide certificate issued by university or college stating that they will be able to submit their proof of passing the graduation degree examination by the specified date मतलब आपने form fill कर दिया और आप गए SSB के लिए आपकी degree complete नहीं है तो वहाँ पर क्या होगा आपको इन्वेस्टी से एक bona fide certificate लेके जाना पड़ेगा कि भाई इस date तक जो भी date वहाँ mention की गई होगी उन्वेस्टी वहाँ लिखके आपको देंगे कि इस date तक हम आपको पूरा जो भी document यहाँ पर है इसको आप देख सकते हो graduation की आपकी degree जो है वो आपको submit वहाँ पर कर देनी पड़ेगी यह मतलब आपको लिखके लिखवा के लिए के जाना पड़ेगा कि भाई साब इस बच्चे की डिगरी जो है इस तारीक तक हम लोग उन्वेस्टी से आपको दे देंगे ठीक है तो वह certificate आप जमा कर देंगे process आपका complete हो जाएगा लेकिन जो date है देख लो पढ़ लो failing which the year candidature will be cancelled मतलब जो date आपने दी है जो वहाँ पर mention की गई थी उस समय तक अगर आप document submit नहीं कर पाए जो मांगा गया था तो बिना any if but के आपका इवन आप पास हो तब भी cancel कर दिया जाएगा बास सौन में आ रही है और इसके respect में यहाँ पर उपर आप पढ़ सकते हो लिखा हुआ है कि कोई भी concession आपको अलग से provide नहीं किया जाएगा जो date है वो date है बास सौन में आ रही है simple सा तो बच्चों की query जो होती है मैंने आप आपको बता दिया साफ साफ अगर आप अपने graduation के last year में हो या last semester में हो या second last semester में हो जैसे मालो last year बीटेक वालों की बात कलते हैं last year आपके दो semester होते हैं 7th and 8th बात क्लिया तो 7th में हो तो ही fill कर सकते हो 8th में हो तो ही fill कर सकते हो अपना age criteria वो ध्यान नकना अगर आप BSc कर रहे हो for example या BA कर रहे हो for example तो last year में हो तो वहां से आप fill कर सकते हो simple है very good आजाइए अब होता है वाई साफ की सर सब कुछ बाते समझ गए कि exam कब होगा 2025 में वो clear हो गया age क्या होनी चाहिए मेरी दोनों exams के लिए वो clear हो गया अगर मैं last year में हूँ तो क्या मैं fill कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ वो clear हो गया फिल कर सकते हो condition apply है जो आपको बता दिया गया कि आपका उस समय तक सारी चीज़ें complete हो जाने चीए जो भी date वहां पर mentioned होगी ठीक अब मुद्दा होता है कि सब syllabus क्या है क्या पूछता है कई बैचे सोचते हैं कि CDS का अगर form भरना है उनको पता ही नहीं है भाई साब क्या पूछा जाता है तो ये वीडियो उनके लिए बहुत important है ठीक है आजाईए देखे अगर आप बात कर रहे हो IMA, INA, AFA मतलब CDS के through अगर आप permanent commission की बात कर रहे हो PC आपको चाहिए permanent commission जो IMA INA और AFA के through आपको मिलता है तो आपको तीन subject का paper देना पड़ेगा बच्चों और तीनो paper एक ही दिन में होते हैं, तीनो paper एक ही दिन में होते हैं, time क्या होता है 9 से 11, 12 से 2 और 3 से 5, मतलब same day आप लगातार paper दे रहे होते हो, बात समझ गए, दो-दो घंटे की paper होते हैं, आ सबसे पहला paper क्या होगा आपका English का, questions कितने होंगे, 120 question होंगे, हर question कितने number का होगा, 0.83, जिससे आपका maximum mass कितना बनेगा 100, paper कितने का 2 घंटे का, तो आप देख सकते हो, 2 घंटे, 2 घंटे, 2 घंटे, 9 से 11, 12 से 2, 3 से 5, ये 3 paper same day आपको देने पड़ेंगे, generally exam Sunday को ही होता है ठीक, अच्छा, general knowledge में भी आपके 120 question होते हैं, मतलब English का paper 120 question, general knowledge का paper 120 question, कितने number का, 100, 100 number का होता है, हर question 0.83 number का होता है, क्या negative marking होती है, बिल्कुल होती है, 1 by 3rd part की negative marking आपको मिलती है, तो ध्यान से गोले-अले भरना, ठीक, अब बात करते हैं, maths की, तो maths में भाई साब 100 question आत हैं, हर question एक number का होता है, तो 100 marks की यहाँ पर त्यारी हो गई, अच्छा, ध्यान सुनना, कई बच्चे सोचते हैं, कि सर, maths हमारी बहुत कमजोर है, ठीक है, ध्यान रखो, अगर maths कमजोर है, तो permanent commission का जो सपना है, वो तो छोड़ दो, आपको उसरी कैसी बात कर रहे हो, चाहि हो OTA में, तो वहाँ पर भाई साब, अगर आप short service commission, 10 साल या 14 साल की आप job करना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपको केवल दो paper देने होते हैं, एक English का बच्चों और एक GK का, यहाँ पर आप maths वाले paper से बच जाते हैं, मने आपको time बताया, सुबह 9 से 11 हो गया English का, 12 से 2 आप का हो गया, GS का, उसके बाद आपने घर जा सकते हो, साम को 3 से 5 वाला paper आपको नहीं देना है, किसके लिए, OTA के लिए, अच्छा एक बात और, girls, ठीक है, केवल OTA का form भर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखना, मतलब girls के लिए, IMA, INA और EFA में अभी entry नहीं है, OTA के थूँ आ आप जा सकते हैं, short service commission के लिए, उसके बारे में आगे बात करेंगे, मतलब girls अगर form भरना चाह रही है, तो वो English और GK का paper देकर, OTA के through entry वहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है, pattern वही है, same, देख सकते हो आप, जो यहाँ पर था, 120, 120 question, वही इस कहानी, यहाँ पर भी है, तो डिक् से 11, सबने paper दिया, 12, सबने paper दे दिया, अब जिसको IMA, INA, AFA, मतलब permanent commission चाहिए, वो साम को 3-5 math वाला paper भी देगा, जिसको नहीं चाहिए, वो अपने घर जा सकता है, दो बजे, ठीक है, बात सौन में आ रही है, तो अलग से paper नहीं होगा, इसमें भी negative marking होती ही होती है, होता है, बच्चों, सेहम स्लेबस यहाँ पर है, मतलब history, polity, geography, economics, current affairs, defense gk, देख सकते हो, आप सारा का सारा, physics, chemistry, bio, सब कुछ आपका, सब कुछ आपको पढ़ना है, ठीक है, सबसे पहली बात ही होगी, पूरा, देख सकते हो, history, वो भी ancient, medieval, modern, तीनों history आपको पढ़नी है, geography, पूरी पढ़नी है, इंडियन economics पढ़नी है, इंडियन polity पढ़नी है, बाल जी, physics, chemistry पढ़नी है, current affairs पढ़ना है, defense gk, यह सारी चीज़ें पढ़नी है, कितने question आएंगे, 120 question पुछ जाते है, ठीक, English में क्या-क्या पुछा जाता है, antonym, synonym, sentence improvement, comprehension पुछा जाएगा, word substitution, ordering of sentences, spot sorting errors, selecting words, sentence arrangement, close test, reading comprehension, यह क्या हो गया, slivers, अब बात करते हैं, बच्चों, maths में क्या-क्या पूछा जाएगा, ठीक है, आजाएगे, फटा-फट, तो maths में पूरा arithmetic और पूरा advance आपसे पूछा जाएगा, including number system, बच्चों, including क्या बता हूँ, यहाँ पर, number system, देख सकते हैं, आप average, time and work, time speed distance, interest, boards and stream, mixture, ratio, number system, aesthetics and logarithm, advance में, algebra, mensuration 2D, mensuration 3D, trigonometry, height and distance, geometry, polygons, lines, angles, triangle, circle, quadiliter, यह पूरा क्या है, यह पूरा आपका maths का syllabus है, कहने के लिए, तो बच्चों, जो syllabus है, बोला जाता है, कि 10 तक की maths पूछे जाती है, but level of questions जो पूछे जाते हैं, topic वही है, 10 तक का ही topic है, लेकिन जो questions का level होता है, वह काफी अच्छे level का आपसे question, पूछा जाता है, उसके लिए आपको त्यारी करने पड़ती है, और बहुत भी basic level से लेकर, high level तक आपको पुरा पढ़ना पड़ता है, बास वामें में आ रही है, चले, अच्छा, कई बच्चे इभ हुआ है, तो बताइए किस paper में score करना सबसे आसान है, और किस paper में score करना सबसे hard है, तो मैं आपको बताता हूँ बच्चो इसका increasing order, level of difficulty का increasing order क्या है, सबसे पहली बात, सबसे आसान paper किसका आता है, English का, तो अगर आपकी English अच्छी है, तो समझे लो, आप थोड़ा comfort zone में हो, कि English में आप अच्छा score कर सकते हो, कि paper कभी बहुत जादा hard नहीं आता, English का, उसके बाद किसका level आता है, उसके बाद आता है, Maths का level, क्यों, Maths ऐसा subject है, कि अगर आपने एक बार अच्छे स्तियारी कर ली है, तो आप आराम से question निकाल सकते हो, और सबसे खतरनाक level किसका आता बच्छों आता है, GS का, क्यों, GS वैसे ही इतनम खतरनाक level ब्रॉड है, उपर से UPSC इस paper को करवा रही, तो आप समझ सकते हो, किस level की चीज़े आप से पूछी जाती है, समझ गए, तो level of difficulty का increasing order क्या है, English, then Maths, and then GS, बात सोंज में आ रही है, तो बच्चे इस तरह से score भी करत देना है, English and GS, वहाँ पर आप उस बात को समझ गए होगे, ठीक है, आ जाईए, अब बात होती है, इसे previous cutoff कितनी कितनी आस तक गई है, ठीक है, देखो ध्यान से, IMA, INA, AFA, आप तीनों देख पा रहे होगे, यह जो cutoff आप देख पा रहे होगे, यह जो cutoff आप देख पा र 2022, CDS1 2023, इनकी इतनी cutoff आपको दी गई है, अगर आप देखोगे, इन सभी मिला कर, सबसे ज़्यादा cutoff कब गई है, 147 marks गई है, CDS1 2022 में, मतलब 300 नंबर की paper में, लगभग 1500 नंबर क्या है, आपकी cutoff है, मतलब 50%, मतलब सोचो, कि अगर आप पूरा paper त्यारी कर रहे हो, तो 50 percent score करने पर आपकी cutoff clear होगी, मतलब आपको तीनों subject में at least 50, 50, 50% average के हिसाब से लाना पड़ेगा, मतलब paper इतना आसान नहीं है, इस बात का ध्यान रखना, और paper में level ही बहुत अच्छा आता है, इतना अच्छा level आने के बाद भी 50% बिजाए cutoff लग रहे है, मतलब बच्चे खूम मेहत करके जाते हैं, आपको भी जाना पड़ेगा, ठीक है, आजाईए, अब बात करते हैं बच्चों यहाँ पर, OTA men, OTA women, cutoff किती आती है, अच्छा यह जो cutoff आप देख पा रहे हैं, यह मैं सोचना यह बहुत कम है, यह out of 200 है, क्योंकि mask paper देना नहीं है आपको, so out of 200 देख सकते हो, हर बार cutoff, 100, 98, 101, बतलब वही 50%, तो चाहें आप यहाँ परवेंट कमिशन की बात कर लो, sources कमिशन की बात कर लो, 50% cutoff आप मान के चलो, बतलब हर paper में, अगर आवरेज निकालने बैट रहे हो, तो हर paper में 50% आपको पाना है, लेकिन बच्चे क्या करते हैं, म कर रहे हैं यहाँ पर, आप यह नहीं कर सकते हैं कि भाई, GS छोड़ देंगे, Maths और English में खतरना की स्कोर कर देंगे, और पास हो जाएंगे, नहीं नहीं, हर section को भी आपको clear करना पड़ेगा, हर section को भी आपको clear करना पड़ेगा, बात सोंच में आ रही है, चलिए, 20% आपक हर section में करना पड़ता है, यह तो हो गई पूरी written की बाद, written के बाद क्या होता बच्चो, written के बाद होता आपका SSB, बात clear, SSB क्या होता है, 5 days का एक process होता है, SSB is as like interview आप समझे लोग उसको, बट वो normal interview नहीं है, 5 दिन आपको जाकर वहाँ पूरा अपना दिखाना हो है, देखे, तो बाई SSB जो प्रशे होता है बच्चो, पास इनका day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, बात clear, चले, day 1 पे क्या होता है, OIR test होता है, और PPDT, यह दो test होते है, day 1 पर, यह क्या होते है, कैसे होते है, इनके बारे में अलग वीडियो आपको बनाएंगे, बढ़ day 1 पे आपका क्या क्या सकते हैं, बताओ, वहां से बाहर निकाले जा सकते हो, या तो day 1 पे आप निकलोगे, और day 1 पे आप सरवाइव कर गए, तो फिर आप day 5 पे निकलोगे, बात समझ में आ रही है, day 5 पे जो बच्चा आप बाहर होता है, भगवान न करे कोई हो, ठीक है, वैसे बहुत लोग होते हैं, ठीक है, चलिए, सबको समझ में आ रहा है, तो 5 देज का भई साब ये क्या हो गया, SSB प्रोसेस, मतलब पहले आपने रिटेन दिया, उसके बाद रिटेन क्लियर किया, कट ओफ क्लियर होई, उसके बाद आपको SSB के बुलाया जाएगा, 5 दिन का प्रोसेस हो तो यहाँ आप देख सकते हो, IMA, INA, AFA, इनके लिए आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, देख सकते हो, 157.5, 157, 162.5, AFA हाइट देख रहे हो, जहाँ चाहिए, और OTA लिए कितना 157.5, अगर आपकी इतनी हाइट है, ध्यानक न, अगर इतनी हाइट है, तभी इस फॉर्म को फिल करना, अगर इतनी हाइट नहीं है, तो फॉर्म फिल करने का फाइदा नहीं है, आप रिटेन निकाल लोगे, SSB कल लोगे, फिर जाके लास्ट में, मेडिकल के टाइम पे छट जाओगे, बास वान में आ रहे है, ठीक है, तो को फीमेल, IMA, INA, AFA के लिए अपलाई कर कर सकते हैं, OTA के लिए, हाइट कितने चाहिए, 152, यहाँ पर कुछ रिलक्षेशन भी है, फाइब सेंटीमेटर फार गोर्खाज, अगर आप इस इस रिजन से बिलॉंग करते हैं, तो फाइब सेंटीमेटर का आपके लिए क्या है, एज रिलक्षेशन है, दो सेंटीमेटर का है, किसके लिए, जो बच्चे लक्ष द्यूप से हैं, उनके लिए 2 सेंटीमेटर का एज रिलक्षेशन आपको, एज, सुर्य बच्चों, आपको हाइट का रिलक्षेशन मिल सकता है, ठीक है, चलिए, अच्छा, वही बात है, यहाँ पर फिटनेस की बात, तो फिटनेस क आपको नहीं होगा, ठीक है, आपको रिटन भी क्लियर करना है, मतलब माइंड चेक हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद आपका पूरा SSB होगा, पांस दिन का, उसमें चेक हो जाएगा, एक आप किस टाइप के हैं, आपको पास OLQs हैं या नहीं, जनको OLQs नहीं पता हो, ऑफ की personality check कर लिए उसका फिजिकल क्या फिजिकली fit हो या नहीं हो ठीक है आपको इस देश की सुरच्छा का जिम्मा दिया जा रहा है तो आप mentally, physically, emotionally हर तरह से fit है या नहीं अगर आप fit है तभी आप सेना में उस position में पहुंच पाएंगे ठीक बच्चों चलिए अब बात होती है salary structure क्या है तो मैं इस पर ज्यादा नहीं जाता हूं आप सभी को अच्छे पता है lieutenant, captain, major, lieutenant, colonel, colonel, brigadier, major general, lieutenant, colonel, HAG plus scale ठीक है और यहाँ पर यहाँ पर सारी बाते मुद्दा यह है कि जब आप देश की सेवा करने जा रहे हो ठीक है मैं मानता हूं कि पैसा जरूरी है रहने के लिए चीजों को सेट करने के लिए पैसा जरूरी है और उतना पैसा भरत सरकार आपको देगी बट मेरा यह मानना है कि अगर आप officer बनने जा रहे हो तो आपका एक dream है ठीक है वो पैसे के लिए नहीं follow होता मेरा ऐसा personally मानना है मुद्दा यह है कि आप देश के लिए जीने म मरने की ठीक है वो ललक जो होती है वो जज़बा जो होता है अगर आपके अंदर है तभी आप defense forces में जाएंगे और तभी आपको recruit भी किया जाएगा तो ठीक है पैसा जरूरी है और उतना पैसा दिया जाता है कि आप अच्छी lifestyle वहाँ पर रख पाईए सभल पाईए ठीक है लेकिन पैसा में बार बार मानता हूँ कि सबसे पहले देश की सुरच्छा का सवाल जब है तो वहाँ पर जज़बेवाई लोग होने चाहिए कि उनके लिए वो priority होती है और हमेशा से उनके लिए वही priority रही है फिर भी आप देख सकते हो यहाँ पर सारी बाते लिखी हुई है कि salary कितनी होती है pay level क्या होता है ठीक बच्छों और आप किस pay scale के अंदर लाई करते हैं ठीक है चले आगे बात करते हैं आगे क्या बात करनी है देखे ध्यान से अब यहाँ पर मुद्दा आता है कि सबसे अच्छी टीम मानी जाती बच्छों अगर आप उनसे पढ़ना च चाहते हैं तो simple सा step है क्या करना है जाना है play store पर search करना है tap to crack tap करो exam crack करो tap to crack app को download करना है वहाँ पर आपके लिए regular time पर ठीक है नए नए लाइव courses, recorded courses, CDS की त्यारी कर रहे हो, NDA की त्यारी कर रहे हो, हर defense exam की त्यारी करने के लिए आपकी courses आते रहते हैं तो उस app पर जाकर आप आराम से courses को avail कर सकते हो और हमारे साथ मिलकर बहुत ही अच्छी लिवल की त्यारी कर सकते हो, मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ, तब तक लिए bye bye, take care, jahind